दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण ने बताए थे ये शुभ व अशुभ स्वप्न व उनके फल। स्वप्न भविष्य का संकेत देते हैं, वह हमें आगाह करते हैं। अगर हम सपनों के इस संकेतों को समझ लें और आवश्यकता के अनुरूप धार्मिक अनुष्ठान कर ले तो उसके कुप्रभाव को काफी हद तक कम किया जा सकता है। भगवान श्री कृष्ण से स्वप्न संबंधित संकेतों को बहुत ही गहराई समझाया है। वास्तव में श्री कृष्ण ने नंद जी को तत्व ज्ञान दिया था, जो आज भी प्रासंगिक है। ब्रह्मा वैतर्व पुराण के अनुसार श्री कृष्ण से ये शुभ व अशुभ स्वप्न के बारे में नंद जी को बताया था। श्री कृष्ण ने शुभ स्वप्नों व अशुभ स्वप्नों के बारे में विस्तार से नंद जी को बताया था। यह उस वक्त हुआ था जब भगवान श्री कृष्ण कंस वध करने के बाद मथुरा में थे। तब उनकी माता यशोदा की उनकी चिंता सताती थी। तब उन्होंने उनके पिता नंद जी को भगवान श्री के पास भेजा था, जहां भगवान श्री कृष्ण ने उन्हें तत्व ज्ञान प्रदान किया था। ब्रह्मा वैवर्त पुराण के अनुसार कंस वध के बाद माता यशोदा विरहाकुल थी। उनसे प्रेरित नंद जी जब दोबारा मथुरा गए तब भगवान श्री कृष्ण ने उन्हें तत्व ज्ञान द्वारा सांत्वना दी थी। उस समय नंद जी ने लोक कल्याण के लिए जो कई प्रश्न किए उसमें सुस्वप्न दुस्वप्न से संबंधित प्रश्न भी थे। नंद जी ने पूछा कि ब्रजेश्वर, किस स्वप्न से कौन सा पुण्य होता है और किससे मोक्ष और सुख की सूचना मिलती है? कौन कौन सा स्वप्न शुभ बताया गया है? तब भगवान कृष्ण बोले, हे तात, चिंता या रोग से युक्त मनुष्य जो सपना देखता है सब निसंदेह निष्फल होता है। जो जड़तुल्य है, मल मूत्र के वेग से पीड़ित है, भय से व्याकुल है, नग्न है और बाल खोले है, उसे अपने देखे सपने का कोई फल नहीं मिलता। निद्रालु मनुष्य स्वप्न देखकर यदि पुनः नींद लेने लगा जाता है या मूर्तावश रात में हो किसी दूसरे से कह देता है, तब उसे उस स्वप्न का फल नहीं मिलता। किसी नीच पुरुष से, शत्रु से, मूर्ख मनुष्य से, स्त्री से अथवा रात में ही किसी दूसरे से स्वप्न की बात कह देने पर मनुष्य को विपत्ति, दुर्गति, रोग, भय, कलह, धन हानि एवं चोर भय का सामना करना पड़ता है। प्रहर में स्वप्न फल। तब भगवान कृष्ण बोले, हे तात, रात के पहले पहर में देखा गया स्वप्न एक वर्ष में फल देता है। दूसरे पहर का स्वप्न 6 महीने में, तीसरे पहर का स्वप्न 3 महीने में और चौथे पहर का स्वप्न एक पक्ष में अपना फल प्रकट करता है। अरुणोदय की बेला में देखा गया स्वप्न 10 दिन में फलद होता है। प्रातःकाल का स्वप्न यदि तत्काल नींद टूट जाए तो तत्काल फल देने वाला होता है।
दिन को मन में कुछ देखा और समझा गया है, यह सब अदृश्य सपने में लक्षित होता है। दुस्वप्न यानी अशुभ स्वप्न और उनके फल। भगवान कृष्ण बोले, हे तात, सपने में कुपित हुए ब्राह्मण तथा कुपित हुई ब्राह्मणी को देखने वाले मनुष्य पर निश्चय ही विपत्ति आती है और लक्ष्मी उसके घर से चली जाती है। जंगली पुष्प, लाल फूलन, भांति भांति पुष्पों से लदा पलाश, कपास और सफेद वस्त्र को देखकर मनुष्य दुख का भागी होता है। काला वस्त्र धारण करने वाली काले रंग की विधवा स्त्री को हंसती और गाती हुई देखकर मनुष्य मृत्यु को प्राप्त होता जाता है। जिसे स्वप्न में देवगन नाचते, गाते, हंसते, ताल ठोंकते और दौड़ते हुए दीख पड़ते हैं, उसका शरीर मृत्यु का शिकार हो जाएगा। जो स्वप्न में काले पुष्पों की माला और कुशनांग राग से सुशोभित एवं काला वस्त्र धारण करने वाली स्त्री का आलिंगन करता है, उसकी मृत्यु हो जाएगी। सपने में हर्षातिरेक से अट्टहास। एक दुस्वप्न जो स्वप्न में हर्षातिरेक से अट्टहास करता है अथवा यदि विवाह और मनोनुकूल नाच गाना देखता है तो उसके लिए विपत्ति निश्चित है। स्वप्न में जिसके दांत तोड़े जाते हैं और उन्हें गिरते हुए देखता है तो उसके धन की हानि होती है और उसे शारीरिक कष्ट भोगना पड़ता है। जो तेल से स्नान करके गधे, ऊंट और भैंसे पर सवार होकर दक्षिण दिशा की ओर जाता है, निसंदेह उसकी मृत्यु हो जाती है। यदि स्वप्न में कान में लगे हुए अड़हुल, अशोक और करबीर के पुष्प को तथा तेल और नमक को देखता है तो उसे विपत्ति का सामना करना पड़ता है। नंगी, काली, नकटी, शूद्र विधवा तथा जटा और ताड़ के फल को देखकर मनुष्य शोक को प्राप्त होता है। स्वप्न में मनुष्य का मस्तक। एक दुस्वप्न स्वप्न में मृग का मरा हुआ छूना मनुष्य का मस्तक और हड्डियों की माला पाता है, उसके लिए विपत्ति निश्चित है। जो ऐसे रथ पर जिस पर गधे और ऊंट जुटे हों अकेले सवार होता है और उस पर बैठकर फिर जागता है तो निसंदेह वह मौत का ग्रास बन जाता है। जो अपने को हवि, दूध, मधु, मट्ठा और गुड़ से सराबोर देखता है, वह निश्चित ही पीड़ित होता है। जो स्वप्न में लाल पुष्पों की माला एवं लाल अंग से युक्त तथा लाल वस्त्र धारण करने वाली स्त्री का आलिंगन करता है, वह रोगग्रस्त होता है, यह निश्चित है। गिरे हुए नख और केश, बुझा हुआ अंगार और भस्मपूर्ण चिता को देखकर मनुष्य अवश्य ही मृत्यु का शिकार बन जाता है।
स्वप्न में बाजा, नाच, गाना, एक दुस्वप्न। स्वप्न में बाजा, नाच, गाना, गवैया, लाल वस्त्र, बजाया जाता हुआ मृदंग, इन्हें देखकर अवश्य में दुख मिलता है। प्राणरहित मुर्दे को देखकर निश्चय ही मृत्यु होती है। और जो मत्स्य आदि को धारण करता है उसके भाई का मरण ध्रुव है। घायल अथवा बिना सिर का धड़ या मुंडित सिर वाले एवं शीघ्रता पूर्वक नाचते हुए बेडौल प्राणी को देखकर मनुष्य मौत का भागी होता है। मरा हुआ पुरुष अथवा मरी हुई काले रंग की भयानक नारी जिसका स्वप्न में आलिंगन करती है उसका मर जाना निश्चित है। स्वप्न में जिसके दांत टूट जाएं और बाल गिर रहे हों तो उसके धन की हानि होती है या वह शारीरिक पीड़ा से दुखी होता है। स्वप्न में जिसके ऊपर सींगधारी अथवा दृष्टा वाले जीव तथा बालक और मनुष्य टूट पड़ते हों उसे राजा की ओर से भय प्राप्त होता है। गिरता हुआ कटावृक्ष, शिलावृष्टि, भूसी, छुरा, लाल अंगारा और राख की वर्षा देखने से दुख की प्राप्ति होती है। गिरते हुए ग्रह अथवा पर्वत, भयानक धूमकेतु या टूटे हुए कंधे वाले मनुष्य को देखकर स्वप्न दृष्टा दुख का भागी होता है। जो स्वप्न में रथ, घर, पर्वत, वृक्ष, गौ, हाथी और घोड़ा आकाश से भूतल पर गिरते देखता है उसके लिए विपत्ति निश्चित है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और आप हमारे चैनल पे नए हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें। आपके एक लाइक से ही हम मोटिवेट होते हैं और हमें प्रेरणा मिलती है। इसी के साथ अब मुझे इजाजत दे, मैं फिर लौटूंगा ऐसी ही कुछ और धार्मिक जानकारियों के साथ। तब तक के लिए अपना और अपने चाहने वालों का ख्याल रखें। धन्यवाद।